वेलकम बैक आपको रूबरू कराते हैं पुराने ज़माने के सिक्कों और रुपयों से। जी हाँ, उन सिक्कों और रुपयों से जो अब चलन में भी नहीं है।
दोस्तों, आज की इस वीडियो में आप सभी के लिए लेके आ चुका हूँ रिपब्लिक ऑफ इंडिया का दो कॉइन्स और ईस्ट इंडिया कंपनी का एक कॉइन, और इन तीनों कॉइन का प्राइस की अगर हम बात करें तो एक लाख पाँच हज़ार रुपये तक जा सकता है। तो कंप्लीट बात करेंगे डिटेल में, लेकिन उससे पहले आप सभी से रिक्वेस्ट करेंगे, आपके नोट्स एंड कॉइन्स को खरीदने के नाम पर अगर कोई भी आपसे रजिस्ट्रेशन फीस मांगता है तो उसको मत दीजिए, क्योंकि ऑल ओवर इंडिया कहीं भी आपको अपने नोट्स एंड करेंसीज को सेल करने के लिए, आपका जो भी antique rare notes and coins उनको सेल करने के लिए कहीं भी रजिस्ट्रेशन करना नहीं पड़ता। अगर आपको कोई भी रजिस्ट्रेशन फीस मांग रहा है आपके नोट्स एंड कॉइन्स खरीदने के नाम पे, तो फ्रॉड करेगा आप सभी के साथ, तो इससे आप लोग बिल्कुल अलर्ट रहें। तो दोस्तों देखिए, बेसिकली आज हम जो बात करने वाले हैं ये कंप्लीट सीरीज में आपका सिर्फ कॉइन्स के बारे में बात करेंगे। तीन कॉइन्स आज हमने कवर किया है। जैसे आपको पता होगा हर एक सीरीज में मैं एक बार एक बार नोट्स का वीडियो लाता हूँ, एक बार कॉइन्स का। तो आज का वीडियो बेसिकली है कि तीन कॉइन्स को हमने कवर किया और कंप्लीट इसका डीएनए टेस्ट करेंगे, यानी कि ये जो तीनों कॉइन है इसका कंप्लीट आपको डिटेल बात करेंगे, कौन से ईयर का कॉइन है। तो यहाँ पे शुरुआत में आपको बता दूं, एक कॉइन है ईस्ट इंडिया कंपनी का, और ईस्ट इंडिया का जो कंपनी का जो कॉइन है वो वन रुपी का है, और दूसरा जो कॉइन है वो है रिपब्लिक इंडिया का वन पैसे का कॉइन, और दूसरा है दो अन्य का कॉइन। तो ये तीनों कॉइन्स को मिला के ओवरऑल जो प्राइस है वो होता है one lakh five thousand rupees तक, ठीक है। तो चाहे आप इसको सेल कर सकते हो उतना में, या फिर अपने कलेक्शंस के लिए खरीदना चाह रहे हो तो उतना खर्च आपको करना पड़ सकता है। दोस्तों अभी आप लोग बिल्कुल एंड में बने रहिएगा, और आप सभी से एक चीज़ बता दें, आप लोग वीडियो के इस कमेंट सेक्शन में लिखते हो कि ये फेक है, ऐसा नहीं होता, ऐसा नहीं होता, तो बिल्कुल आप लोग वीडियो को पूरा नहीं देखते हो, इसी वजह से आपको ऐसा लगता है कि ऐसा नहीं होता है। लेकिन अगर आपकी कॉइन्स या फिर नोट वाकई में रेयर है तो वाकई में उसका वैल्यू है। अगर आपका कॉमन सर्कुलेशन कॉइन है और आप चाहोगे कि वो हज़ारों की तादाद में, लाखों की तादाद में बिके, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं हो सकता है। देखिए आप लोगों का क्या होता है, आप लोग ये सोचते हो कि जो फाइव रुपये का ट्रैक्टर नोट है वो रेयर है, तो ऐसा नहीं है। आप सोचते सोचते हो कि फाइव रुपीज़ का माता वैष्णो देवी कॉइन है या फिर टेन रुपीज़ का माता वैष्णो देवी कॉइन है वो हमारा बिक जाए अच्छे खासे कीमत में, तो ऐसा बिल्कुल नहीं है, क्योंकि उन सभी का वैल्यू है ही नहीं, वो बिल्कुल कॉमन सर्कुलेशन का कॉइन है, ठीक है, या फिर कॉमन सर्कुलेशन का नोट्स है। तो आप लोगों को सबसे पहले तो कलेक्शन अगर करना चाह रहे हो तो आपको जानना होगा कि कौन सा कौन सा कॉइन्स है, नोट्स रेयर है। तो ये चीज़ आपको हमारे चैनल पे अच्छे से बताया जाएगा कि कौन सा वो कॉइन रेयर है जिसका वैल्यू ज़्यादा है, कौन सा वो नोट्स रेयर है जिसका वैल्यू ज़्यादा है। तो ये जानने के लिए आपको क्या करना होगा, न्यूमिस्मेटिक हर सही खबरों से हमेशा अपडेट रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करिए, वीडियो को एक लाइक कर दीजिए और शेयर करिए दोस्तों के साथ व्हाट्सएप फेसबुक के साथ ही कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा आप सभी के पास rare collection में कौन से कौन से नोट्स एंड कॉइन्स अवेलेबल है। तो देखिए अभी वीडियो के एंड तक आपको बता देंगे पूरा विथ प्रूफ के साथ एक एक चीज़ें, तीनों कॉइन्स की पूरा बारीकी डिटेल, और उसके बाद क्या क्या प्राइस है, कैसे उसको सेल परचेस कर सकते हैं, वो भी चीज़ें आपको एंड तक पता चल जाएगा। और इस वीडियो के बीच में आपको एक बोनस मिलेगा, तो उसके लिए आपको वीडियो को बिल्कुल स्किप नहीं करना, अगर स्किप कर दे तो वो बोनस आप लोगों से छूट जाएगा, ठीक है ना। तो बिल्कुल स्किप किए बिना एंड तक देखते रहिए। तो दोस्तों बिना टाइम वेस्ट किए हम लोग अब चलते हैं मोबाइल स्क्रीन पे और वहाँ पे आपको ले चल के बारीकी से वन बाय वन चीज़ें दिखाते हैं। देखिए कॉइन्स का जो रेयरिटी है वो डिपेंड करता है कुछ चीज़ों पर, तो आपको शुरुआत में एक चीज़ बता दें, कॉइन्स का जो रेयरिटी है वो उसका ईयर पर डिपेंड करता है, उसके बाद वो कौन सा मिंट में मिंट हुआ है, ठीक है ना, यानी कौन सा टकसाल में उसका धलाई हुआ है, ये चीज़ें मायने रखता है। उसके बाद अगर उसमें भी देखा जाता है वो डेफिनेटिव कॉइन है या फिर कॉमेमोरेटिव कॉइन है, तो वो सारा चीज़ आपको जानना होगा। तो आज का ये कॉइन जो हम बता रहे हैं इसमें बेसिकली आपको ईयर जानने का ज़रूरत है, उसके बाद सीरीज जानने का ज़रूरत है, उसके बाद आपका डिनोमिनेशन जानने का ज़रूरत है और मिंट कहाँ हुआ ये चीज़ जानना जरूरत है। यानी चार चीज़ अगर आप जान लेते हो तो ये कॉइन रेयर है या फिर नहीं, ये चीज़ आप डिसाइड कर पाओगे, ठीक है। और आप सभी को पता होगा मैं जो भी चीज़ें बताता हूँ विथ प्रूफ आपको दिखाता हूँ। अकॉर्डिंग टू मेरे पास दोनों ही कॉइन्स का भी बुक अवेलेबल है, या फिर कह लो आपका जो Currency है उसका भी बुक अवेलेबल है, वो भी अप टू डेट, यानी कि मैं जो भी डिटेल्स आप लोगों को देता हूँ नोट्स एंड कॉइन्स का वो कंप्लीट अप टू डेट होता है ये, ठीक है ना। तो चलिए विदाउट वेस्टिंग एनी टाइम सीधे मोबाइल स्क्रीन पर चलते हैं और सबसे पहले हम बात करेंगे ईस्ट इंडिया कंपनी का वो एक रुपये का कॉइन विक्टोरिया एम्प्रेस का कौन सा है, क्योंकि ईस्ट इंडिया कंपनी जो ये कॉइन है ये विक्टोरिया एम्प्रेस का वन रुपये का कॉइन है, आपको शुरुआत में बता दे रहा हूँ। और दूसरा वन पैसे का कॉइन है, पाइस का कॉइन है, और दूसरा तीसरा जो है वो दो अन्य का कॉइन है। तो चलिए अब सीधे मोबाइल स्क्रीन पे। दोस्तों यहाँ पे जो सबसे पहले हमने कॉइन लिया है वो है वन रुपये का जो विक्टोरिया एम्प्रेस का कॉइन आप लोग देख सकते हैं, ये एक ईस्ट इंडिया कंपनी का कॉइन है। तो इसके बारे में हम लोग जानेंगे सबसे पहले, और इसका कीमत शुरुआत में बता दूं मैं आपको फोर्टी फाइव थाउजेंड रुपीज़ है। कंडीशन पर इसका कीमत डिपेंड करेगा। लेकिन दोस्तों कॉइन की जानकारी देने से पहले आप सभी को बता दें कि यहाँ पे एक बोनस मैंने बताया था आप लोगों को शुरुआत में। तो देखिए दोस्तों, अगर आप सभी की रेयर सिक्के या नोट्स किसी भी एग्जीबिशन में बिक जाते हैं तो आप सभी को उसके बदले में अच्छे खासे पैसे मिलते हैं, और अगर आप चाहें तो उसी पैसे को ढेर सारा पैसा में बदल सकते हैं। इसके लिए मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि आप सभी लोग KukuFM एप्लीकेशन के अंदर trading in the zone book के समरी को सुनिए, और ये हिंदी भाषा में भी उपलब्ध है, क्योंकि इससे आपको भी स्टॉक मार्केट का अच्छा खासा नॉलेज मिलेगा, जिससे आप स्टॉक मार्केट में सही ढंग से इन्वेस्ट कर पाएंगे। अगर आप KukuFM के बारे में नहीं जानते तो ये एक ऐसा ऐप है जहां हर तरह का नॉन फिक्शन किताबों की समरी हिंदी भाषा में ऑडियो बुक के फॉर्म में आसानी से मिल जाते हैं। तो चाहे आप एक स्टूडेंट हो या हाउसवाइफ या बिजनेसमैन या किसी अन्य फील्ड से हो, इस ऐप में हर तरह का नॉलेज आपको ऑडियो शोज और बुक समरीज के माध्यम से आसानी से मिल जाता है। ये एक मेड इन इंडिया ऐप है जिसपे 4.5 स्टार से भी ज़्यादा रेटिंग मिली है प्ले स्टोर पे। इस समय इस पे 1000 घंटों से भी ज़्यादा का कंटेंट अवेलेबल है। नॉर्मली इस ऐप पर ईयरली सब्सक्रिप्शंस के लिए देना पड़ता है 399, पर अगर आप मेरा कूपन कोड FAS50 को इस्तेमाल करते हैं तो फर्स्ट 250 यूजर्स को ये सब्सक्रिप्शन मात्र एक सौ निन्यानवे रुपये में मिलेगा। इस ऐप का डाउनलोडिंग लिंक और कूपन कोड वीडियो का डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो अब हम लोग चलते हैं वीडियो के टॉपिक पे। ये हो गई हमारी बोनस की बात। तो देखिए स्क्रीन पे आपको दिख रहा होगा ये विक्टोरिया एम्प्रेस का वन रुपये का कॉइन, ठीक है। तो ये तो आपको स्क्रीन पे इसका इमेज दिख रहा है। इसका डिटेल सबसे पहले फिजिकल ओवरव्यू का बात कर लें तो यहाँ पे देखिए एक साइड में आपको यहाँ पे विक्टोरिया का यहाँ पे इमेज बना हुआ है, ठीक है। और इधर आपको देखोगे तो एक साइड में विक्टोरिया लिखा हुआ है और दूसरे हिस्से में इम्प्रेस लिखा हुआ है और बीच में एक पोर्ट्रेट है। और बैक साइड की अगर बात करें तो यहाँ पे वन रुपी इंडिया 1897, ठीक है। तो ये हो गया इसका फिजिकल ओवरव्यू, ठीक है ना। तो अभी चलते हैं हम लोग according to book, Indian coinage book जो है उसके अकॉर्डिंग हम बात करते हैं। देखो ये है कॉइन, देख सकते हो विक्टोरिया एम्प्रेस का वन रुपये का कॉइन है, आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे भी लिखा हुआ Victoria Empress one rupee coin, ठीक है, दिख गया ये। अब इसकी देखिए, ये जो कॉइन है ना, ये 1877 से स्टार्ट हुआ था ढलाई होना, और ये जिस टाइम ढलाई हुआ था उस टाइम भारत में दो ही मिंट्स टकसाल थे, एक कलकत्ता में और एक बॉम्बे में, ठीक है। और कलकत्ता का जो मिंट था उसमें लाइक आज का डेट में सिर्फ नो मिंट मार्क, अगर प्लेन कोई मिंट मार्क नहीं है तो वो कलकत्ता समझ में आता था। लेकिन उस टाइम देखिए कलकत्ता का जो मिंट होता था ना उसमें सी भी लिखा हुआ होता था और नो मिंट मार्क, यानी कोई अगर मिंट मार्क नहीं है तो कलकत्ता, और सी भी लिखा हुआ होता था, ठीक है। उसके बाद बॉम्बे में जो मिंट हुआ था तो बॉम्बे का मिंट मार्क देखिए डॉट तो आपको पता है बॉम्बे मिंट मार्क है, लेकिन किसी कॉइन में आपको बी भी देखने को मिल जाता था, ठीक है ना। तो बी भी लिखा होता था और डॉट भी होता था, तो ये बॉम्बे का है। तो देखिए 1877 से ये ढलना शुरू हुआ था, 77 से स्टार्ट हुआ था और ये एंड हुआ आपका 1901 में। बीच में ये हल्का सा गैपिंग भी हुआ, लेकिन आपको देखो यहाँ पे कंटिन्यूसली अगर हम गिनती करा दें यहाँ पे 77, 78, 79 इस तरह से कंटिन्यू जाते जाते ये 1901 तक ये कॉइन टकसाल में ढलाई हुआ, ठीक है। तो अभी देखिए यहाँ पे हमें जो देखना है वो रेयर, जो एक्सट्रीमली रेयर है उसके बारे में देखना है। तो सबसे पहले हम बात करेंगे इसका, देखिए एलिमेंट्स क्या है इसमें। देखिए मेटल है इस कॉइन का सिल्वर, ठीक है ना, ये एक प्योर सिल्वर का कॉइन है। वेट है इसका 11.66 ग्राम्स, साइज है इसका 30.30 से लेकर 30.80 mm तक, यानी कि इसका साइज जो है वेरी करेगा, डिपेंड करेगा अलग अलग कॉइन्स की। तो यहाँ पे देखिए 30.30 टू 30.80 mm, उसके बाद शेप इसका सर्कुलर। तो ये कॉइन का फिजिकल ओवरव्यू और एलिमेंट्स हो गए। अब देखेंगे हम लोग कौन सा ईयर का रेयर है। देखिए यहाँ पे 1877 से स्टार्ट हुआ है, लेकिन 1877 का कॉइन सारे ये रेयर नहीं है। 81 का हल्का सा रेयर है, मतलब रेयर है, लेकिन हम लोग इसका बात नहीं करेंगे, हम लोग बात करेंगे सीधे यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं 1897 का। 1897 का जो कॉइन है यहाँ पे आप लोग स्क्रीन पे दिख रहा होगा, 1897 का कॉइन का आप लोग प्राइस देखिए यहाँ पे वेरी फाइन फाइन कंडीशन में दस हज़ार, वेरी फाइन कंडीशन में पंद्रह हज़ार, एक्स्ट्रा फाइन कंडीशन में बीस हज़ार और यूएनसी कंडीशन में पैंतालीस हज़ार, आपको मैंने पहले ही बताया था। और देखिए 1897 में दोनों ही टकसाल में ये कॉइन ढला था, बॉम्बे और कलकत्ता दोनों में, और इत्तेफाक से दोनों ही कॉइन काफ़ी ज़्यादा एक्सट्रीमली रेयर है। एक्स का मतलब होता है एक्सट्रीमली रेयर, आर का मतलब होता है रेयर और सी का मतलब होता है कॉमन सर्कुलेशन, ठीक है ना, और एस का मतलब होता है स्केयर। तो यहाँ पे देखिए ये जो है एक्स लिखा हुआ है यानी कि एक्सट्रीमली रेयर कॉइन है ये, और इसका प्राइस आप लोग पहले ही बताया मैंने, फाइन में दस हज़ार, फाइन में पंद्रह हज़ार, एक्स्ट्रा फाइन में बीस हज़ार और यूएनसी में पैंतालीस हज़ार। तो ये अगर कॉइन विक्टोरिया एम्प्रेस का 1897 का कॉइन आपको जो स्क्रीन पे दिख रहा होगा, ये कॉइन अगर आप सभी का अवेलेबल है, चाहे वो कोलकाता मिंट का हो चाहे वो बॉम्बे मिंट का हो, तो इसका प्राइस इतना जाता है। तो आप लोग कमेंट सेक्शन में बताना कि विक्टोरिया एम्प्रेस का 1897 का कॉइन आप सभी के पास अवेलेबल है क्या, ठीक है। तो ये है हमारा सबसे पहला कॉइन जो कि आपको फुल डिटेल आपके साथ शेयर किया मैंने, कोई भी चीज़ यहाँ पे छुपा नहीं है और कोई भी चीज़ें फेक भी नहीं है, क्योंकि आपको अकॉर्डिंग टू बुक मैं आपको समझा रहा हूँ चीज़ें। तो अब हम चलते हैं हमारे जो दूसरा कॉइन है वन पाइस का जो कॉइन है, यानी कि अब हम चलते हैं रिपब्लिक ऑफ इंडिया का कॉइन की ओर। तो दोस्तों स्क्रीन पे आपको दिख रहा होगा वन पाइस का ये कॉइन, ठीक है ना। वन पाइस का ये कॉइन है रिपब्लिक ऑफ इंडिया का सबसे पहला एक पैसे का कॉइन, और उस टाइम इसको बोला जाता था पाइस। देखिए आपको यहाँ पे किताब में भी लिखा हुआ वन पाइस, ठीक है ना। वन पाइस का ये कॉइन आप लोग देखिए यहाँ पे इसका फिजिकल ओवरव्यू आपको स्क्रीन पे बिल्कुल दिख रहा होगा। एक हिस्से में यहाँ पे अशोक, अशोका पिलर है, उसके बाद इधर आप लोग देख सकते हैं इस तरह से लिखा हुआ है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया, ठीक है ना। तो यहाँ पर देख सकते हैं एक साइड में गवर्नमेंट ऑफ इंडिया और बीच में यहाँ पे, अ, अशोका पिलर है और नीचे स्टार मिंट मार्क आपको देखने को मिल रहा होगा। और कॉइन का जो दूसरा हिस्सा है यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं, एक साइड में लिखा है इंग्लिश में वन पाइस और यहाँ पे लिखा है एक, अ, पाइस, ठीक है। उसके बाद नीचे यहाँ पे 1951, ठीक है, और बीच में यहाँ पे देख सकते हो इस तरह से हॉर्स का सिंबल बना हुआ है। अब देखिए यहाँ पे जो कॉइन है इसका सबसे पहले हम बात कर लिए, ये तो ओवरव्यू हो गया। अब इसका एलिमेंट्स क्या है, देखिए पीरियड की सबसे पहले बात करें तो ये 1950 से लेकर 1955 तक ये कॉइन ढला था, ज़्यादा नहीं ढला इसका मतलब ये कॉइन। मेटल इसमें इस्तेमाल होता है ब्रॉन्ज, यानी कि ये कंप्लीटली ब्रॉन्ज मेटल से इसको ढाला गया था। और ये वेट देखिए 1950 का जो कॉइन था ये 3.88 ग्राम था, लेकिन इसके बाद जो कॉइन्स ढले 51 से लेकर 55 तक ये इसका वेट घटाकर 2.92 ग्राम कर दिया गया। साइज इसका था 21.33 mm, उसके बाद शेप था सर्कुलर। तो ये देखिए सबसे इंटरेस्टिंग बात कि ये रिपब्लिक ऑफ इंडिया का सबसे पहला वन वन पैसे का कॉइन है जिसको वन पाइस बोला जाएगा, ठीक है। तो ये 1950 में डला, इक्यावन में डला, 52 में डला, 53, 54 और 55, लगातार ये कंटिन्यूसली ये मिंट हुआ है, ठीक है, 1955 तक। लेकिन सभी ईयर का कॉइन रेयर नहीं है। यहाँ पर रेयर कौन सा कॉइन है, 1953 का। और 1953 में कहाँ कहाँ ये कॉइन डला था, बॉम्बे में डला था, कोलकाता में और हैदराबाद में। तीन मिनट में ये रिलीज किया गया था, लेकिन बॉम्बे मिंट और कोलकाता मिंट का कॉइन कॉमन सर्कुलेशन का है। और जो हैदराबाद मिंट का कॉइन है ये देखिए आर है, यानी कि रेयर कैटेगरी का है। और रेयर कैटेगरी में इसका प्राइस देखिए, फाइन कंडीशन है 5000, वेरी फाइन कंडीशन है 7500, एक्स्ट्रा फाइन कंडीशन है 15000 और यूएनसी कंडीशन में 25000। तो मैंने आपको पहले ही बताया था वन पाइस का जो कॉइन है इसका कीमत है पच्चीस हज़ार रुपये। तो यहाँ पे देख सकते हैं 1953 का अगर वन पाइस का कॉइन आप सभी के पास अवेलेबल है ब्रॉन्ज वाला, ठीक है, तो यहाँ पे देखिए अगर हैदराबाद मिंट का है तो आपको यहाँ पे मिल सकता है यूएनसी कंडीशन है पच्चीस हज़ार। तो यहाँ पे कंडीशन पे इसका प्राइस डिपेंड करेगा, ये चीज़ आपको बिल्कुल ध्यान रखना है, ठीक है। तो ये रहा हमारा दूसरा कॉइन रिपब्लिक इंडिया का। तो इसका कंप्लीट डिटेल आप सभी के साथ हमने शेयर किया, इसका फिजिकल ओवरव्यू से लेकर इसका प्राइस का पूरा डीएनए टेस्ट हमने आपके साथ कर दिया। अब हम लोग चलेंगे जो हमारे थर्ड कॉइन है, ये भी है रिपब्लिक इंडिया का दो अन्ना का कॉइन। तो इसका डिटेल्स क्या है, क्या प्राइस है, वो भी चलिए आप देखिए। तो अब यहाँ पे आपको स्क्रीन पे दिख रहा होगा 1955 का ये दो अन्ना का कॉइन, ठीक है, बुल कॉइन जिसको आप लोग कहते हो। तो ये देखिए 1955 का ये तो आपने फिजिकली देख लिया स्क्रीन पे। यहाँ पे एक साइड में आपको यहाँ पे दोनों साइड यहाँ पे टू अन्ना लिखा हुआ है हिंदी और इंग्लिश में, और नीचे 1955 डिनोमिनेशन है, ठीक है। और यहाँ पे एक हिस्से में देखिए बीच में अशोका स्तंभ और साइड में गवर्नमेंट ऑफ इंडिया और नीचे स्टार मिंट मार्क देखने को मिल रहा होगा। ये तो इसका फिजिकल ओवरव्यू। अब आते हैं हम लोग बुक में। बुक के अंदर देखिए यहाँ पे इसका एलिमेंट्स क्या है, ये चीज़ आप लोग देखो। सबसे पीरियड देखो यहाँ पे सबसे पहले 1950 से लेकर 1955 तक ये ढलाई हुआ था, कंटिन्यूसली ढलाई नहीं होता, ये बात करेंगे आगे। मेटल इसमें इस्तेमाल होता है कॉपर निकल का। वेट इसका था 5.83 ग्राम, शेप था इसका 25.40 mm, और उसके बाद शेप सॉरी साइज था 25.40 mm और शेप था इसका स्क्वायर विथ राउंड कॉर्नर, ठीक है ना। बीच में देखिए स्क्वायर है, उसके बाद कॉर्नर जो है इसका राउंड है, यानी कि पूरा कॉर्नर जो है देखिए राउंड शेप में बना है, ठीक। ये है इसका फिजिकल ओवरव्यू और एलिमेंट्स। आप देखिए ये 1950 से 55 तक ढला था, बट 55 तक कंटिन्यूसली नहीं ढला था। यहाँ पे देखिए 1950 में ढला, फिर 51, 52, 53 ये रिलीज नहीं किया, फिर 54 में आगे रिलीज हुआ, 55 में आगे रिलीज हुआ, यानी कि इन पाँच साल के बीच में सिर्फ तीन ही साल ये रिलीज हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए तीन साल में सभी साल का कॉइन रेयर नहीं है, और ये कॉइन खास बात यह है कि ये सिर्फ और सिर्फ बॉम्बे मिंट से ही ढला था। ये कॉइन 1950 में जो डला वो भी बॉम्बे मिंट से डला, 54 में डला वो भी बॉम्बे मिंट, और 1955 में जो डला वो भी बॉम्बे मिंट से ये रिलीज किया गया। अब देखिए रेयर जो है, एक्सट्रीमली रेयर जो है वो है आपका 1955 का बॉम्बे मिंट का कॉइन। देखो आपको स्क्रीन में दिख रहा होगा, फाइन कंडीशन में इसका प्राइस है दस हज़ार, वेरी फाइन कंडीशन में प्राइस है बीस हज़ार, एक्स्ट्रा फाइन कंडीशन में प्राइस है पच्चीस हज़ार और इवन सी कंडीशन में प्राइस है पैंतीस हज़ार। और एक्स साइन बना हुआ है यानी कि ये एक्सट्रीमली रेयर कॉइन है और ये बॉम्बे लिखा है यानी कि बॉम्बे मिंट का ये कॉइन है, ठीक है। तो ये जो कॉइन है ये अगर आप सभी के पास बॉम्बे मिंट का 1955 का ये बुल कॉइन अगर अवेलेबल है, ठीक है ना, अगर अवेलेबल है तो आप लोग देख सकते हैं प्राइस आपके आंखों के सामने है, कोई हिडन नहीं है यहाँ पे। देखिए 1955 का है, ठीक है ना। तो बिल्कुल प्रूफ के साथ हमने ये वीडियो क्रिएट किया है, तो आप लोग प्लीज़ कमेंट ना करें कि वीडियो फेक है, ऐसा कुछ नहीं होता। आप लोग वीडियो को बारीकी से अगर देखोगे तो ही आपको चीज़ें समझ में आएगी। अगर आप चाहोगे कोई भी कॉमन सर्कुलेशन कॉइन लाखों में बिक जाए तो ये पॉसिबल नहीं है। तो ये था, आज हमने तीन वीडियो कॉइन्स को कवर किया। लाइक सबसे पहले तो हमने कवर किया विक्टोरिया एम्प्रेस का कॉइन, उसके बाद हमने वन पाइस का कॉइन, उसके बाद टू अन्ना का कॉइन, तीनों कॉइन्स का कंप्लीट डिटेल आप सभी के साथ शेयर कर दिया है। तो अब एंड में जाके आपको जो अपकमिंग एग्जीबिशन है उसका डिटेल मिल जाएगा।
दोस्तों उम्मीद करते हैं आप सभी को ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। I hope आप सभी को इस वीडियो से काफ़ी ज़्यादा कुछ सीखने को भी मिला होगा। तो आने वाले टाइम पे कुछ अपकमिंग एग्जीबिशंस होने वाले हैं जहां पे आप विजिट कर सकते हैं और अपने नोट्स एंड कॉइन्स के रेयरिटी के बारे में और बारीकी से जान सकते हैं, या फिर अपने कलेक्शंस के लिए खरीदना चाह रहे हैं तो वहां से खरीद भी सकते हैं, या फिर अपने कलेक्शन से उसको सेल करना चाह रहे हैं तो एग्जीबिशंस में सेल भी कर सकते हैं। तो आने वाले टाइम पे जो एग्जीबिशंस होने वाले हैं उनका डिटेल आपको स्क्रीन पे दिख रहा होगा। यहाँ पे इन डिटेल्स पे आप लोग विजिट करिए, अगर आसपास में कहीं भी रहते हैं तो वहाँ पे आपको और बारीकी से नॉलेज मिलने वाला है। तो I hope आपको ये वीडियो अच्छा लगा। अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक शेयर करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन दबाइए। Thanks for watching.